नमस्कार दोस्तों, Priyanka The Kitchen Queen में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे mango फ्लेवर आइसक्रीम बनाना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके लिए हमें चाहिए तीन टेबल स्पून मिल्क पाउडर, आधा लीटर दूध, थोड़ा चीनी, थोड़े ड्राई फ्रूट्स, यहाँ हमने काजू बादाम और पिस्ता लिए हैं, थोड़ा सा इलायची पाउडर और दो आम। बाद में सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, इसके अंदर हम दूध डाल के दूध को अच्छे से गर्म कर लेंगे। दूध गर्म होने के बाद में हम इसमें इलायची पाउडर डाल लेंगे और उसको मिलाएंगे। इसके बाद में हम यहाँ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट ऐड कर लेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद में हम इसमें चीनी ऐड करेंगे और चीनी को अच्छे से मिला देंगे। अगर आपके आम कम मीठे हैं तो आप इसमें चीनी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, अगर ज़्यादा मीठे हैं तो कम भी कर सकते हैं। इसके बाद में हम मिल्क पाउडर में थोड़ा दूध डालेंगे और उसको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद में मिल्क पाउडर हम दूध में डाल के उसको लगातार चलाते हुए हल्का गाढ़ा होने तक पका लेंगे। इस प्रकार से हम इसको लगातार चलाएंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे हल्का गाढ़ा होने तक पका लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं दूध हल्का गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और दूध को ठंडा कर लेंगे। जब तक दूध ठंडा होता है तब तक हम mango का छिलका हटा के उसका पल्प निकाल के तैयार कर लेंगे। इस प्रकार से नाइफ से इसका छिलका हटा लेंगे और इसका पल्प निकाल लेंगे। अगर दोस्तों आपको किचन से रिलेटेड कोई भी सामान चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप कोई भी सामान परचेज कर सकते हैं। यहाँ हमने mango का छिलका हटा लिया है। इसके बाद में हम इसका पल्प निकाल लेंगे। इस प्रकार से हम इसका पल्प निकाल के तैयार कर लेंगे। इसके बाद में हम पल्प को थोड़ा बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ हमने पल्प निकाल के तैयार कर लिया है और इसको हल्का बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। इसके बाद में हम मिक्सी का ग्राइंडर जार लेंगे, इसमें हम mango पल्प डाल लेंगे और इसको हल्के से ग्राइंड कर लेंगे। इसमें हम ग्राइंड करने के टाइम में पानी नहीं डालेंगे, इसको हमें बिना पानी डाले अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। यहाँ हमने mango पल्प को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इधर हमारा दूध भी ठंडा हो गया है। इसके बाद में हम इसमें दूध डाल लेंगे और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ आप एक चीज़ का ध्यान रखें, दूध आपका अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद में ही आप इसको डाल लें और उसको अच्छे से ग्राइंड कर लें।
इस प्रकार से हम इसमें दूध डाल के उसको भी अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इसका स्मूथ और क्रीमी बैटर बना के तैयार कर लेंगे। इसके बाद में हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं mango से हमने स्मूथ और क्रीमी बैटर बना के तैयार कर लिया है। इसके बाद में आइस जमाने के लिए हम कोई इस प्रकार से कोई डब्बा लेंगे या फिर kulfi मोल्ड लेंगे। इसके बाद में थोड़ा बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट हम आइसक्रीम बैटर में डाल लेंगे। थोड़ा थोड़ा ड्राई फ्रूट हम kulfi मोल्ड में नीचे डाल लेंगे और जिस भी डब्बे में हम आइसक्रीम जमाएंगे उसमें भी थोड़ा बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट नीचे डाल लेंगे। इसके बाद में आइसक्रीम बैटर को अच्छे से मिला देंगे जिससे ड्राई फ्रूट इसमें अच्छे से मिल जाएँ। इसके बाद में बैटर हम kulfi मोल्ड में डाल लेंगे। इस प्रकार से सभी kulfi मोल्ड में बैटर डाल के तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास kulfi मोल्ड नहीं है तो आप इस प्रकार से कोई भी डब्बा ले लें और उसमें भी आसानी से आइसक्रीम बना के तैयार कर सकते हैं। इस प्रकार से हम इस डब्बे में आइसक्रीम बैटर डाल लेंगे और इसके ऊपर से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल लेंगे जिससे देखने में और अच्छी दिखाई दे और टेस्ट में भी और अच्छी लगे। इसी प्रकार से हम kulfi मोल्ड वाले बैटर में भी बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल लेंगे और इनको हल्का सा सेट कर लेंगे। इस प्रकार से हम इनको हल्का सा सेट कर लेंगे। इसके बाद में हम इनका ढक्कन बंद कर देंगे। इसके बाद में हम इसको आठ नौ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे जिससे आइसक्रीम अच्छे से सेट हो जाए। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। रखने से पहले आप एक बार फ्रिज का टेम्परेचर चेक कर लें और उसको फुल कर दें। यहाँ हमारी आइसक्रीम जम के तैयार है। इसको हमने दस मिनट पहले फ्रीज़र से निकाल दिया था। चलिए तो हम एक बार kulfi मोल्ड वाली आइसक्रीम को चेक करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं kulfi मोल्ड वाली आइसक्रीम बहुत ही क्रीमी बन के तैयार हुई है और ये बहुत ही आसानी से निकल आती है। इस प्रकार से हम kulfi मोल्ड वाली आइसक्रीम निकाल के तैयार कर लेंगे। इसके बाद में हम इसके ऊपर थोड़ा ड्राई फ्रूट डाल लेंगे जिससे टेस्ट में और देखने में बहुत अच्छी दिखाई दे। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ हमने जो डब्बे में आइसक्रीम जमाई थी वो भी बहुत ही अच्छे से जम के तैयार है। अब हम इसको भी कट कर लेते हैं। इस प्रकार से एक नाइफ से हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ हमने mango से बेहद स्वादिष्ट और टेस्टी आइसक्रीम बना के तैयार कर ली है। आप देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप भी इस mango ice cream को एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।